नमस्कार, मानस मिश्रा वाली NEWS NATION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बड़ी खबर आ रही है, भारतीय सेना ने आखिरकार जो हमारे 11 जो तीर्थयात्री जो वैष्णो देवी यात्रा पर जा रहे थे उन पर हमला किया था, आखिरकार भारतीय सेना ने कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया और ये कॉम्बिंग ऑपरेशन सीआरपीएफ की 11 टीमें ऊपरी पहाड़ी पर पहुंचती हैं और तांडव शुरू करती हैं। आपको दिखाने जा रहे हैं पूरे के पूरे इस तांडव की वीडियो और कैसे आखिरकार भारतीय सेना ने उन जो आतंकी हैं उनको जवाब दिया है और एक-एक करके उनको 72 हूरों के दर्शन करा रही है। आपको इस वीडियो में दिखेगा। आप सभी से अनुरोध करेंगे उन परिवारों को जो परिवार इसमें हताहत हुए हैं, जिनके लोग इसमें मारे गए हैं, उन परिवारों को हम सांत्वना देते हुए उन, अ, लोगों को श्रद्धांजलि देते हैं और भारतीय सेना के लिए जय हिंद लिखते हुए कमेंट बॉक्स में आप सभी जय हिंद लिखे और भारतीय सेना के द्वारा चलाया जा रहा है ये पहाड़ियों में और जंगलों के बीच ये पराक्रम और ये तांडव, इस पर अपना राय जरूर व्यक्त करें। चलते हैं खबर की तरफ, क्या है पूरी की पूरी खबर। जम्मू कश्मीर में तीर्थ यात्रियों की बसी जो भरी हुई बस थी उस पर आतंकी जो आतंकवादी हमला करने वाले गुनाहगारों की तलाश तेज हो गई। सेना और सीआरपीएफ की 11 टीमें ऊपरी पहाड़ी सेना इलाके में सर्चिंग ऑपरेशन चला रही थी। Pakistan समर्थित आतंकियों को खत्म करने के लिए मिशन मोड में कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हमले के बाद आतंकी जंगल की तरफ भागे थे। ऐसे में रियासी के जंगलों में घेर लिया गया, वहां कमांडो ड्रोन भी उतर गए और उसके बाद पूरा का पूरा ऑपरेशन शुरू हुआ। आपको बता दें, इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ ले रहे थे, उधर ये हमले किए जा रहे थे। असल में ये हमले जो थे वो हमले हमारे देश में बैठे राजनीतिक दलों को दोगलापन है, क्योंकि ये राजनीतिक दलों ने पहले ही इस चीज को कर लिया था कि अगर मोदी अभी शपथ ले रहे हैं ये कुछ कर डालो, नहीं तो फिर आगे नहीं कर पाओगे। और इंडिया अलायंस घटक दल पूरी तरह से कुछ सीटें बढ़ने के बाद ये बौखला गए थे और Pakistan को भी प्यार आ गया था, क्योंकि Pakistan की तरफ से ट्वीट पे ट्वीट आ रहे थे कि भारत में मोदी सरकार जा रही है और Pakistan कश्मीर एक बार 370 का फिर से वापसी होगी और फिर से Pakistan के लिए बाहर आएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, इसलिए Pakistan समर्थित ये आतंकवादी बौखला गए और उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सब शपथ ले रहे थे, उधर वो हमारे श्रद्धालुओं को किस तरह से उन लोगों ने उन पर छिप करके घात लगाकर हमला बोला और हमारे जो एक तरह से श्रद्धालुओं को भी शहीद कर दिया। लेकिन अब जब भारतीय सेना अपना मोर्चा संभाल लिए हुए तो साहब ये सब फरार हैं। और ये सब कहां छिपे हुए हैं आपको बता दें, ये सब जंगलों के बीच में एक प्राकृतिक गुफा है। उस गुफा में जा जाकर के शरण लिए हुए थे और ये सोच रहे थे कि ये शरण लेकर के ये बच जाएंगे, लेकिन साहब हुआ बिल्कुल उलट। अब की बार भारतीय सेना ने जो ऑपरेशन चलाया, इस ऑपरेशन के तहत इनकी ताबूत में आखिरी कील ठोक दी गई। जो कॉम्बिंग ऑपरेशन था, वो कॉम्बिंग ऑपरेशन कैसे है आपको दिखाते हैं कि आखिरकार कैसे पहाड़ों पर ग्यारह टीमें सीआरपीएफ की चढ़ती हैं और उसके बाद शुरू होता है इन लोगों के मौत का तांडव, ये आतंकियों के मौत का तांडव। आपको बता दें, रविवार को जम्मू कश्मीर में तीर्थयात्रियों की बस पर आतंकी हमला हुआ था। हमारे नौ लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया था। करीब इकतालीस लोगों को हमले में इस घायल हुए थे। यह हमला जम्मू कश्मीर के रियासी जिलों में हुआ था। तीर्थ यात्रियों की बस शिवखोड़ी मंदिर से माता वैष्णो देवी मंदिर के बेस कैंप कटरा की ओर लौट रही थी। जंगल में छिपे आतंकवादियों ने बस पर घात लगाकर हमला किया। आतंकियों ने पहले बस के ड्राइवर को गोली मारी, जिसका उसका संतुलन उसके बाद बिगड़ गया। बस खाई में जा गिरी। उसके बाद काफी देर तक फायरिंग हमले में बस के ड्राइवर कंडक्टर के दोनों की मौत हो गई। हमले में किसी तरह से बच गए। यात्रियों ने बताया कि बस के खाई में गिरने के बाद भी आतंकी गोली बरसाते रहे। ये बस उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली से तीर्थ यात्रियों को लेकर जा रही थी। इसी गोलाबारी के बाद भी यात्री चुपचाप लेटे रहे ताकि आतंकवादियों को ऐसा लगे कि वो सभी मर चुके हैं। मरने वाले यात्रियों में चार राजस्थान के हैं, जिसमें से एक तीन साल का बच्चा भी शामिल है। ये चारों लोग एक ही परिवार के थे। इसके अलावा मरने वालों में तीन लोग उत्तर प्रदेश के थे। ड्राइवर कंडक्टर रियासी के ही रहने वाले थे। हमले में जान गंवाने वालों में से एक साल का बच्चा भी, एक तीन साल का बच्चा भी शामिल है। उसकी मां की भी मौत हो गई है। पुलिस ने स्थानीय लोगों को मदद के लिए रात सवा आठ बजे तक सभी यात्रियों को बाहर निकाला और अस्पताल पहुंचाया। अब सोचिए, ये आतंकी, अब इनको पिल्ले कहें या क्या कहें, हमारे तीन साल के बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों पर हमला कर रहे हैं। एक कायर, एक कायर Pakistan समर्थित और हमारे देश के राजनीतिक दल rahulgandhi अरविंद केजरीवाल, महबूबा मुफ्ती, ये सभी भारतीय सेना के पराक्रम पर सवाल खड़े करते हैं। भारतीय सेना है आज तो हम और आप ये लोग भी शांति से बैठे हुए हैं। और देखो, थोड़ा सा इंडिया अलायंस उठा क्या, अब आग लगाना शुरू कर दिए, क्योंकि इनका मकसद तो यही था कि Pakistan में पटाखे फूटेंगे, और फूटे भी। कुछ सीटें ज्यादा आई तो Pakistan में भी पटाखे फूटे, और ये सब इस घात में बैठे थे कि modi सरकार जा रही है, modi सत्ता से जा रहे हैं, और अब की बार फिर से Pakistan में बाहर आएगा क्योंकि rahulgandhi प्रधानमंत्री बनेगा। लेकिन हुआ क्या साहब, बिल्कुल उलट, और आखिरकार उनकी खींच मासूम बच्चों पर निकली, उन यात्रियों पर निकली। अरे हिम्मत है तो दम है तो बाहर निकलकर एक बार सेना के सामने आ जा, तुम लोगों की बखेड़ियाँ उधेड़ी जाएँगी और तुम्हारे चमड़ों को छिल छिल करके ना उल्टा टांग करके तुमको बकरे जैसा तुम्हारी छिलाई करके तुम्हारे साथ वो होगा, वो सीधे तौर पर Pakistan और तुम्हारे ऐसे चीज पर नमक छिड़कने वाला काम करते हो तुम सभी। बहरहाल इन सारी चीजों की हमले की जाँच की एनआईए को सौंप दी गई है। घटनास्थल पर पुलिस, भारतीय सेना और सीआरपीएफ के अस्थायी ज्वाइंट ऑपरेशन के हेडक्वार्टर बनाया गया। इस हमले की जिम्मेदारी Pakistan समर्थित आतंकवादी संगठन द रेजिस्टेंस फोर्ट ने ली है। टीआरपीएफ को, टीआरएफ को साल 2023 में भारत सरकार ने आतंकी संगठन घोषित किया था। इस गठन का अनुच्छेद 370 हटने के बाद 2019 में हुआ था। यह आतंकवादी हमले में शामिल रहा है। सूत्रों के मुताबिक हमले में 2 से 3 आतंकवादी शामिल थे। आतंकवादी पाकिस्तानी है और उसी ग्रुप का हिस्सा है जो पिछले दिन दिनों राजौरी और पुंछ में हमले में शामिल था। यह ग्रुप पिछले 2 वर्षों से पीर पंजाल इलाके में सक्रिय है। इन आतंकवादियों की तलाश के लिए लगातार सर्च ऑपरेशन किए जा रहे हैं। आतंकवादियों की तलाश के लिए ड्रोन की मदद ली जा रही है। इस हमले में जांच के एनआईए को सौंप दी गई है। अब इन सबके बीच में सुरक्षा एजेंसियों के मुताबिक हमला करने वाले आतंकवादी जंगल में छिपे हुए हैं। सुरक्षा बलों को संदेह है कि आतंकवादी राजौरी और रियासी के पहाड़ों के इलाकों में छिपे हुए हैं और क्षेत्र में तलाशी अभियान तेज कर दिया गया है। अधिकारियों का कहना है कि ये लश्कर ए तैयबा के तीनों आतंकवादी बड़े पैमाने पर तलाश की जा रही है। उन्होंने घटनास्थल पर चौक थे आतंकवादी के मौजूद होने की संभावना से इनकार नहीं किया है। सेना को मिले सुराग के बाद तेज तलाशी में तेज आई है। जी हां, उधमपुर रियासी रेंज के पुलिस उप महानिरीक्षक रईस मोहम्मद भट्ट ने कहा है कि हमें कुछ सुराग मिले हैं। पुलिस, सेना और सीआरपीएफ की 11 टीमें तलाशी अभियान के लगी हुई हैं। आतंकवादियों को ढेर करने के अलग मोर्चे संयुक्त रूप से काम किया जा रहा है। कॉम्बिंग ऑपरेशन में पुलिस, सेना, राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी, एनआईए के केंद्रीय खुफिया एजेंसियों शामिल किया गया है। कई लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया है। ऑपरेशन का नेतृत्व कर रहे डीआईजी ने कहा कि हमारी कार्रवाई लगातार जारी है। हम अलग-अलग इनपुट के आधार पर काम कर रहे हैं। दो अलग-अलग मोर्चों पर काम करने के लिए कई टीमों को लगाया गया है, जबकि जांच के साथ ही तेजी से चल रही है। पूछताछ के लिए कई लोगों को हिरासत में ले जाने के सवाल उन्होंने कहा कि हम इस मामले पर हम कुछ ने भी कहना में जल्दबाजी हो गई, लेकिन कुछ सुराग मिले, हम आतंकवादियों का पता लगा रहे हैं और सुराग जुटा रहे हैं। उन्होंने कहा चूंकि इस क्षेत्र में घने जंगल है, जल के स्रोत की कमी है, जंगल में आग का भी खतरा है, खड़ी ढलान और प्राकृतिक छिपने की जगह है, सर्चिंग ऑपरेशन में सुरक्षा बलों के लिए बड़ी चुनौती है। सर्चिंग टीमें सावधानी से आगे बढ़ रही हैं और सेना और सीआरपीएफ की टीम को कोऑर्डिनेट्स के रूप में ग्यारह टीमें तैनात की गई। आतंकवादियों को मार गिराने के लिए संयुक्त प्रयास जारी है। इन सबके बीच राज्यपाल मनोज सिन्हा भी सामने आए। उन्होंने हमले की निंदा की और क्षेत्र में शांति बाधित करने की दुर्भावनापूर्ण योजना का हिस्सा बताया। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर इसी अस्पतालों में घायलों में मुलाकात और सुरक्षा स्थिति समीक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय बैठक और अध्यक्षता की है। सिन्हा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय मंत्री अमित शाह स्थिति के बारे में जानकारी दी गई है। हमले के लिए जिम्मेदार लोगों को बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने आगे कहा, मैं लोगों को आश्वासन देता हूं कि रियासी में तीर्थ स्थल यात्रियों पर हमले के पीछे उन सहायता करने वालों को दंडित किया जाएगा और जम्मू कश्मीर में इन सबको लेकर के इस समय विरोध प्रदर्शन चल रहा। जी हाँ, प्रशासन के मृतकों के परिवारों को 10 लाख रुपए और घायलों को 50 रुपए के अनुग्रह राशि देने की मंजूर की है। कटरा, डोडा शहर और कठुआ जिले के समेत जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में विरोधी प्रदर्शन कर रहे हैं और इसी घटनाएं को रोकने के लिए सुरक्षा उपायों को बढ़ाने की मांग की गई है। इन सबके बीच में ये सभी चीजें होती रही, लेकिन पड़ोसी देश के खिलाफ मांग की आवाज उठाई जा रही है और सीधे तौर पर अब ये सारे आतंकवादी ठोके जाएंगे और इस तरह से ठोके जाएंगे कि इनकी ताबूत में आखिरी कील ठोकने वाले भी नहीं बचेंगे। उनको लेकर के एक कहीं ना कहीं कूड़े के ढेर पर लगा करके इनकी आगों को, इनकी लाशों पर आग लगा दिया जाएगा और इन सभी को, इनके उस राख को नालियों में फेंका जाए। क्या इस मुहिम में आप, आपको लगता है कि किस तरह की चीजें होनी चाहिए? क्योंकि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, आतंकवादी का कोई धर्म नहीं होता है, भले वो मुसलमान हो लेकिन उनको कब्र नसीब नहीं होनी चाहिए। क्या आपको लगता है ये बात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दिखें। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर हमारे कंटेंट आपको पसंद आ रहे हैं तो देश हित में हम काम करें, आप सभी हमारे हाथों को सशक्त करें, मजबूत करें। नीचे दिए नंबर्स पर गूगल पे, फोन पे, पेटीएम के माध्यम से सहायता राशि भेजते रहें। बने रहें Only NEWS NATION के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।